अस्सलाम वालेकुम डियर्स, आज का जो हमारा लेक्चर है वो कानून शहादत आर्डर के मुतल्लिक है, जहां हमने जो है रिलेवेंसी के मुतल्लिक पढ़ना है। रिलेवेंसी रिलेवेंसी का जो चैप्टर है इसको Relevant fact Relevant fact के हवाले से पढ़ना है, जो हमारा आर्टिकल 18 से लेकर आर्टिकल 69 तक जो है हमारे आर्टिकल्स हैं जो Relevant fact के हवाले से हैं कि कानून शहादत आर्डर ने किन फैक्ट्स को रिलेवेंट डिक्लेयर किया है और वो कौन से फैक्ट होंगे जो रिलेवेंट होंगे fact इन इशू से। तो जो हमारा आज का टॉपिक होगा वो रिलेवेंसी के हवाले से होगा, जो आर्टिकल 18 से लेकर आर्टिकल 21 तक पढ़ेंगे हम। हमने अब तक कानून शहादत आर्डर में क्या क्या पढ़ा है? हमने पढ़ा है कि हु मे टेस्टिफाई, कौन गवाही दे सकता है, कौन गवाही दे सकता है और कितने गवाह होने चाहिए। हमने आर्टिकल 17 की सूरत में नंबर्स ऑफ विटनेस के हवाले से पढ़ा है कि कौन गवाही, पहले पढ़ा है कि कौन गवाही दे सकता है और कितने गवाह होने चाहिए अकॉर्डिंग टू मैटर, कि फिनेंशियली अगर ओब्लिगेशंस है, फ्यूचर ओब्लिगेशंस हैं, या जो है हमारा हद के हवाले से नंबर्स की जो तादाद है विटनेसेस की वो वेरी कर रही है, डिफरेंट कर रही थी, आर्टिकल 17 के हवाले से हमने देखा था। और हम अब पढ़ेंगे कि गवाही किस चीज़ के मुतल्लिक होगी, गवाही किस चीज़ के हवाले से होगी, जो हमारा डील कर रहा है रिलेवेंसी, जो रिलेवेंसी के साथ डील कर रहा है, जो Relevant fact हैं, जो हमारा डिक्लेयर कर रहा है आर्टिकल 18, आर्टिकल 18 कानून शहादत का कि Relevant fact क्या है। इससे पहले हम थोड़ा फैक्ट को देखें कि फैक्ट क्या है और फैक्ट के कितने काइंड हैं। फैक्ट तो हम डेफिनेशन क्लास से देखते हैं। फैक्ट एक होता है fact in issue, fact in issue, दूसरा होता है Relevant fact, उसके साथ होता है इररिलेवेंट fact.
Relevant fact. Fact in issue क्या है, हम इसको एक एग्जाम्पल के तरह तरह देखते हैं कि एग्जाम्पल को देखकर हमें समझ में आएगा कि fact इन इशू क्या है। Fact इन इशू वो मेन इशू है, वो मेन बात है जो कही जा रही है। अगर वो मर्डर के मुतल्लिक कही जा रही है कि जो गवाह आया है, जो कह रहा है कि मैंने देखा है कि ए ने बी को मारा, मैंने देखा है कि ए ने बी को मारा, ये क्या है? Fact इन इशू है, मेन चीज़ के मुतल्लिक है। या वो कह रहा है कि मैंने देखा है कि ए ने बी को जहर दे के मारा है, ए ने बी को क्या किया है? जहर दे के मारा है, तो ये क्या है? Fact इन इशू है। Relevant fact की अगर बात करें कि ए कह रहा है कि कोई बंदा है, एक्स है फॉर इंस्टेंस, कि एक्स कह रहा है कि मैंने ए को जहर लेते हुए किसी शॉप से देखा है, शॉप से देखा है। अब जो जहर लेते हुए देखा है तो ये हो सकता है ए ने बी को मारा हो, क्योंकि ए को एक्स ने किसी शॉप पे देखा है कि उन्होंने क्या किया है, जहर लिया है। ये हमारी बात क्या है? रिलेवेंट है। ये क्या है? So connected with the fact in issue. Fact in issue जो हमारा हकीकी इशू है, जो मेन इशू है, जिस मेन इशू को प्रूव करने के लिए हमें Relevant fact की रिक्वायर होता है कि जब हम Relevant fact के तरफ जाते हैं तो Relevant fact के हवाले से गवाही लेके किसी fact इन इशू को प्रूव करना होता है। जो उसका जहर लेना, ये क्या है? Relevant fact है। अगर एक बंदा है जो देखता है किसी को, वो किसी रूम में जाता है, उसको एक वेपन है, क्लाशनकोफ ए के फोर्टीन जिसको कह सकते हैं आप, कि वो किसी रूम में जाता है और जैसे ही वापस आता है तो अंदर जो हमारा बंदा होता है वो मरा मरा पड़ा होता है, उसको कोई गोली लगी होती है। तो एक दो बंदे पहले भी उधर बैठे हुए थे, मगर उन लोगों को जो एक्स ने नहीं देखा, एक्स ने नहीं देखा और जैसे वापस आए, ये भी क्या है? Relevant fact है कि उन्होंने देखा है, जाने जाना, उन्होंने ये नहीं देखा है कि ए ने बी को गोली मारा है। जब वो रियल मैटर जो देखा जाए वो किस चीज़ के मुतल्लिक भी क्यों ना हो, जो देखा जाए, जो रियल मैटर हो, वो क्या होगा? हमारा fact इन इशू होगा। उसके मुतल्लिक fact इन इशू के हवाले से जो बात होगी वो हमारा क्या होगा? Relevant fact होगा। या किसी ने गन खरीदते ए को देखा, खरीदते देखा, उसकी प्रिपरेशन करते हुए देखा, अगर उसका ऐसा कोई प्रीवियस कंडक्ट था या वो ऐसा कोई क्रिमिनल था, ये सब कुछ क्या है? Relevant fact है। ये सब कुछ क्या है? Relevant fact है। हम Relevant fact को इन डिटेल देखेंगे क्योंकि जो Relevant fact का चैप्टर है वो सबसे लेंथिएस्ट चैप्टर है, लेंथिएस्ट टॉपिक है। इसको समझने के लिए आपको आर्टिकल 18 से लेकर आपको आर्टिकल 69 तक आप देखेंगे तो फिर ही आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर होगा कि ये fact in issue and relevant fact क्या है। और हमेशा गवाही दो चीज़ों के मुतल्लिक होती है, एक तो fact इन इशू के हवाले से होगी, एक तो Relevant fact के हवाले से होगी और इररिलेवेंट fact के हवाले से नहीं होगी। कैसे? फॉर इंस्टेंस, ए आ रहा है कोर्ट में गवाही देने के लिए, उससे पूछा जा रहा है कि भाई आपने बी को मारते हुए देखा, वो कह रहा है कि मैं तो कराची में था। भाई आपसे ये नहीं पूछा जा रहा है कि आप कराची में थे, आप कहीं भी थे। फिर उससे पूछा जा रहा है कि क्या आपने देखा, वो कह रहा है कि ये ऐसा बंदा था, वैसा बंदा था, ये क्रिमिनल था। भाई आपसे जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है आप उसका एज it हमें जवाब दे दें, हमें fact इन इशू या Relevant fact के हवाले से जवाब दे दें। वो कोई ऐसी इररिलेवेंट बात कर रहा है, तो जो इररिलेवेंट बात है, जो इररिलेवेंट ऐसी कोई fact बता रहा है तो वो हमारा क्या होगा? Irrelevant fact. उस fact के साथ उसका कोई भी ताल्लुक ना हो, वो हमारा fact क्या होगा? इररिलेवेंट होगा। तो ये हमारा लफ्ज़ से ही, वर्ड से ही जो है शो हो रहा है कि ये कोई Irrelevant fact है। तो अभी हम जो है ना आर्टिकल 18 को देखते हैं। इसके साथ साथ हाँ fact की बात कर रहे थे कि डेफिनेशन क्लास में अगर देखें कि fact हमारा क्या है, क्योंकि fact जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि fact any thing, state of thing, relation of thing capable of being perceived by any sense. Anything कोई भी चीज़, स्टेट ऑफ थिंग उस चीज़ की हालत क्या है और उस चीज़ के रिलेशन, रिलेशन और उस चीज़ को perceived by senses. Five senses, human कितने सेंसेस हैं? फाइव सेंसेस हैं। उन फाइव सेंसेस से अगर आप किसी भी चीज़ को सेंस कर सकते हैं तो वो fact है। वो क्या है? Fact है। इसी तरीके से अगर आप कोई भी चीज़ स्मेल कर सकते हैं, आप कोई भी चीज़ देख सकते हैं, आप कोई भी चीज़ सुन सकते हैं, ये सब चीज़ें क्या हैं? Fact हैं। तो fact हमारे बेसिकली हम कह सकते हैं कि fact हमारे तीन किस्म के हैं, तीन टाइप्स के फैक्ट्स हैं, तीन काइंड्स के fact हैं, fact in issue and relevant fact and irrelevant fact. कभी कभी Relevant fact जब किसी fact के होने या ना होने होने पे असर डालें तो फिर इर्रेलेवेंट fact के मुतल्लिक भी गवाही हो सकती है। बट इर्रेलेवेंट fact पहले वो रिलेवेंट होगा, फिर जो है हम उसके हवाले से गवाही लेंगे, वो हमारा होगा प्ली ऑफ एलिबाई के सूरत में, प्ली ऑफ एलिबाई जो हम आगे देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, इन डिटेल इसको देखेंगे। तो हम बेसिक देख रहे हैं कि fact in issue and relevant fact, जब तक ये आपको समझ में नहीं आएगा, ये आप कतई नहीं समझें कि आपको कानून शहादत का ये लेंथिएस्ट चैप्टर जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है जिसको समझना, और आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा अगर ये आपको समझ में आ रहा है तो। क्योंकि आगे जो हमारा पोर्शन होगा after the completion of relevancy, फिर वो आसान है। क्या है प्राइमरी एविडेंस, क्या है सेकेंडरी एविडेंस, क्या है किस, और जो है जो उसकी जो वैल्यूज़ हैं या आगे जो भी हमारे चैप्टर्स हैं वो हमारे इजी हैं। हाँ, यहाँ एक बात मैं आपको बता बता रहा था कि irrelevant fact needs not to be proved. Irrelevant fact को प्रूव करने की ज़रूरत नहीं है, हम इसको भी इन डिटेल आर्टिकल्स के सूरत में देखेंगे आगे। पहले हम आर्टिकल 18 के तरफ आ रहे हैं कि आर्टिकल 18 क्या कह रहा है। आर्टिकल 18 ये कह रहा है कि evidence may be given in fact in issue or relevant facts. Evidence may be given, evidence may be given of fact in issue, fact in issue or relevant fact, और क्या है Relevant fact. ये हेडिंग से ही हमें पता चल रहा है। अगर आप इस गौर से इसी हेडिंग को ही देखें ना, तो ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि एविडेंस में बी गिवन, एविडेंस लिया जाएगा क्या fact इन इशू के मुतल्लिक या Relevant fact के हवाले से। मैंने आपको कहा है ना, fact इन इशू के हवाले से या Relevant fact के हवाले से ही एविडेंस टेकन किया जाएगा, गिवन किया जाएगा, लिया जाएगा, और इरेलीवेंट जो अदर जो fact हैं उनके हवाले से नहीं लिया जाएगा। कि evidence may be given in any suit or proceeding of existence or non existence of every of every fact in issue of such other facts as are hereinafter declared to be relevant and no others.
यहाँ नो अदर्स का क्या मतलब है? नो अदर्स का जो मतलब है ना, वो इररिलेवेंट fact की बात कर रहा है। दो fact तो उन्होंने डिक्लेयर कर दिए हैं, एक fact इन इशू या Relevant fact, किसी चीज़ का होना या ना होना, उसको प्रूव करने के लिए आपको fact इन इशू के मुतल्लिक एंड Relevant fact के हवाले से गवाही देनी पड़ेगी, उसी हवाले से गवाही आएगी कोर्ट में। तो and no others, no others means irrelevant fact के हवाले से गवाही नहीं आएगी। तो ये हमारा था आर्टिकल 18। अब आर्टिकल 19 के तरफ बढ़ रहे हैं कि relevancy of facts forming part of same transaction, relevancy of fact forming, forming part of same transaction under article 19 of Qso। Qso की हम बात कर रहे हैं। तो ये क्या है? यहाँ एक लैटिन टर्म है res gestae, res gestae, res gestae के शेप में एक जो है हमारा लैटिन टर्म है। ये क्या कह रहा है कि facts which though not in issue, ऐसे fact हैं जो इन इशू नहीं है, it means fact in issue नहीं है। क्या कह रहा है कि ये fact इन इशू नहीं है। क्या कह रहा है आगे कि are so connected with fact in issue, so connected with fact in issue, वो कनेक्टेड हैं विथ fact इन इशू, उसके साथ ऐसे जुड़े हुए हैं with a fact in issue as to form part of same transaction, part of same transaction. Res gestae किस, किस चीज को कहते हैं? Things closely done, things closely done. एक चीज हो रही है उसके साथ ही साथ ऐसी कोई चीज हो जो क्लोजली डन हो किसी सेम ट्रांजैक्शन में, कोई भी ऑफेंस हो रहा है किसी सेम ट्रांजैक्शन में क्लोजली डन हो, तो फिर हम उसकी क्या कहते हैं, res GESTAE का principle है जो आर्टिकल 19 में डिफाइन, डिफाइन किया हुआ है। हम इसको एक एग्जांपल के, अ, को दे-, जो है लेके देखते हैं कि ये क्या कह रहा है। बेसिकली ए है एंड बी है, बी का मर्डर हुआ है और एक्स है, ए को ए को बी को धमकी देते हुए एक्स ने हैदर चौक हैदराबाद में देखा है। कहाँ? हैदर चौक हैदराबाद में। किस टाइम देखा है? ये देखा है नौ बजकर पचास मिनट पे। और डेट क्या है? डेट है, अगर हम अज्यूम कर लें कि छः छः डेट है और पाँच है और 2022 है। क्या हुआ है? अब क्या हो रहा है कि एक से ये कह रहा है कि मैंने ए को बी को धमकी देते हुए, या वो इसी जगह पे और स्टेटमेंट दे रहा है कि एक्स ने ए एंड बी को हैदर चौक हैदराबाद सिंध में लड़ते हुए देखा। क्या किया? लड़ते हुए देखा। और आगे जाके रेशम गली के सामने, रेशम गली के सामने बी का मर्डर हो रहा है। क्या हो रहा है? मर्डर हो रहा है। इसी सेम डेट पे, सेम डेट पे थोड़े टाइम के डिफरेंस से क्या हो रहा है? उसका मर्डर हो रहा है। कि ये एक बात तो डन हो गई थी हैदर चौक पे, लड़ रहे थे, ये बात कर रहा है। थोड़े ही टाइम पे क्या हुआ? बी का मर्डर हो रहा है। कहाँ हो रहा है, हो रहा है उसका मर्डर? रेशम गली के सामने चौराहे पर ही उसका क्या हो रहा है? मर्डर। किसी बंदे ने उसको मार दिया है। अब एक से ये कह रहा है कि मैंने ए को बी को धमकी, धमकी देते हुए या इन दोनों को लड़ते हुए देखा है। तो ये जो बात है थिंग्स क्लोजली डन, वो एक चीज हैदर चौक पे डन हो रही है और उसके साथ ही साथ एक और जो चीज है जो सेम ट्रांजैक्शन के मुतलिक है, सेम बंदों के मुतलिक एक ट्रांजैक्शन हो रही है। ट्रांजैक्शन से यहाँ मतलब है कि ऐसा कोई अफेंस हो रहा है जो सेम ही बात के मुतलिक है, तो ये हमारा Relevant fact होगा, res GESTAE का principle होगा जो आर्टिकल 19 में डिफाइन किया हुआ है। आर्टिकल 19 में कि यहाँ कह रहा है facts which though not in issue are so connected with fact in issue as to form a part of same transaction are relevant whether they are occurred at the same time and place or at the different times and place. Same times, same place, or whether it may be different. तो ये कह रहा है सेम टाइम पे, सेम प्लेस पे, same, same time, same place, same date.
Same time same place same date, ये तो पहली बात है, fact इन इशू की बात है। ये क्या है? Fact इन इशू की। पहले आप इस बात को देखें, ये नेसेसरी क्या होगा? अगर ए कह रहा है कि बी को ए ने मारा है, वो क्या होगा? सेम टाइम होगा, सेम डेट होगा, सेम प्लेस होगा। मगर Relevant fact के लिए जो आर्टिकल 9 में डिफाइन किया हुआ है, जो थिंग्स क्लोजली डन हो रहे हैं, तो ये कह रहा है कि same time date and place हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। जो मैंने आपको एग्जांपल दी हैदर चौक और रेशम गली वाली, कि यहाँ डेट तो सेम है, प्लेस तो सेम नहीं है, टाइम भी चेंज हो रहा है, तो इसकी वजह से ये उस चीज़ के ही मुतल्लिक थी, उस सेम ट्रांजैक्शन के ही मुतल्लिक थी, इसी वजह से हम इसको Relevant fact में ला रहे हैं। जैसे आर्टिकल 18 में डिक्लेयर किया गया था कि fact in issue and relevant fact के हवाले से गवाही होगी, और जो डिक्लेयर्ड होंगे इस चैप्टर में, जो डिक्लेयर्ड होंगे, कौन से डिक्लेयर्ड होंगे? Relevant fact, वो हमारे Relevant fact तसव्वुर किए जाएंगे। और आर्टिकल 9 में Relevant fact के हवाले से ये बात कर रहा है कि ये सेम ट्रांजैक्शन के हवाले से so connected to each other हो, तो फिर हम वो Relevant fact ही उसको समझते हैं आर्टिकल 19 के मुताबिक। आगे देखते हैं कि आर्टिकल 20 क्या कह रहा है। Facts which are occasion, cause or effect of facts in issue. Facts which are occasion, occasion, cause or effect of facts, cause or or effect of effect of fact in issue, fact in issue. Facts which are occasion, cause or effect, immediate or otherwise of relevant fact or fact in issue, or which constitute the state of things under which they happened, or which afforded an opportunity for their occurrence or transaction are relevant. कि कह रहा है कि ऐसे fact जिनके अफेक्ट हो, जो अफेक्ट हैं उनके, उनके अफेक्ट जो हैं, जो काज हैं, कि उसके पीछे काज क्या था, उसका काज क्या था, उसका अफेक्ट क्या है। अफेक्ट में अगर हम बात करें कि अगर उस बंदे को या उस बंदे के घर से उस सेम अकरेंस की प्लेस से जो मिट्टी है, वहाँ का जो डस्ट है, उसको और उसको देखते हैं, दोनों को मिला रहे हैं तो वो सेम निकल रहे हैं। क्या है? सेम निकल रहे हैं। तो ये क्या है? अफेक्ट है। या खून आलूद कपड़े मिल रहे हैं उस बंदे से, खून आलूद कपड़े मिल रहे हैं, इस जगह की मिट्टी मिल रही है, तो ये क्या है? अफेक्ट है कि उस बंदे ने अगर उसको मारा है, आगे जा रहा है, कहीं किसी ने देखा है खून आलूद कपड़े थे उसके पास, फटे हुए कपड़े थे, या वहाँ की मिट्टी और उधर की मिट्टी की मेडिकल में ये प्रूव हो गया कि वो सेम है, या ऐसी कोई चीज़ जिस बंदे से प्रोड्यूस हुई हो, जो उसके कपड़े से निकली हो, तो वे सारे जो हैं हमारे Relevant fact होंगे कि facts which are occasion cause or affect, affect of effects of the facts which the occasion cause or affect, ये हमारे सारे क्या होंगे? Relevant fact होंगे। तो आर्टिकल 21 की बात करें तो वो क्या है? वो कह रहा है motive, preparation, previous and subsequent conduct are relevant facts. ये इतने चार पांच जो हैं fact हैं जिनको ये Relevant fact कर रहा है। Motive, motive, preparation, preparation, previous, previous or subsequent conduct, conduct is a relevant fact. Article 21 कि any fact is relevant which shows or constitute a motive or preparation for any fact in issue are relevant fact. ऐसा कोई मोटिव है उस चीज के पीछे, ए ने बी को मारा है, क्यों मारा है, या कोई ऐसा मोटिव है। मोटिव क्या है? कोई भी ऐसा मोटिव हो सकता है। अगर ए बी को मार रहा है, जो बी की प्रॉपर्टी है वो ए को ट्रांसफर होनी है, उसके बाद अगर वो बी नहीं मर रहा तो ए को वो प्रॉपर्टी नहीं जा रही, जिसकी वजह से ए बी को मारा मार रहा है या ऐसी कोई भी बात कर रहा है, तो ये क्या है? इसके पीछे एक मोटिव है, एक मकसद है उसको मारने को, एक ऑब्जेक्ट है। वो जो मोटिव है वो भी एक क्या है? Relevant fact है, उसके हवाले से भी गवाही हो सकती है। प्रिपरेशन, प्रिपरेशन ने की बात करें तो किसी बंदे ने किसी को पॉइजन लेने देखा, हथियार लेने देखा, उसी को जो है मिलाते हुए देखा, उठा के लेके जाने जा, जाते हुए देखा, ऐसी कोई तैयारी करते हुए देखा, खंजर लेते हुए देखा, ये क्या है? प्रिपरेशन है। प्रीवियस और सब्सिक्वेंट कंडक्ट की अगर बात करें कि एक ऐसा बंदा है जो पहले भी ऐसा कोई काम कर चुका है, पहले भी ऐसा कोई काम कर चुका है, जैसे कि कोई एक बंदा आ रहा है जो लाइफ इंश्योरेंस क्लेम कर रहा है कि मेरा जो घर है वो जल गया है, घर जल गया है, और दोबारा आया है कि मेरा घर जल गया है, और वो लाइफ इंश्योरेंस वाले कह रहे हैं कि ये दस साल पहले भी आया था लाइफ इंश्योरेंस के हवाले से, तो ये क्या है, ये भी क्या है, प्रीवियस और सब्सिक्वेंट कंडक्ट जो हैं, प्रीवियस पिछले जो कंडक्ट्स और सब्सिक्वेंट जो आने वाले उसके कंडक्ट्स होंगे वो भी हमारे क्या हैं, वो भी हमारे क्या है, रेलेवेंट हैं। अगर एक बंदा है जिसके घर में एक आ, कोई ऐसा सर्वेंट है जो करंट लगने से मर गया है, किस चीज़ के, जो स्त्री होती है उसके करंट लगने से मर गया है, और जो दोबारा और सर्वेंट आया वो भी मर गया है। अब क्या मामला है, दोनों करंट लगने से मरे हैं या क्या इशू है, इसके पीछे जो प्रीवियस और सब्सिक्वेंट कंडक्ट है उनको देखा जाएगा। ये भी हमारे क्या होंगे, हमारे Relevant fact होंगे। इनके मुतल्लिक गवाही गवाही ले लेके आएंगे और इसके हवाले से गवाही लिया जाएगा। तो ये हमारा आज के हवाले से आर्टिकल 18 टू 21 था। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन हो तो you you may ask me. Thank you.